डियर एस्पिरेंट, automobile Concept Talk सीरीज में आप सभी लोगों का स्वागत है। जैसे कि स्क्रीन पे आपको नज़र आ रहा है जलती हुई व्हीकल, और ज़्यादा डिटेल में कहें तो ये इलेक्ट्रिक व्हीकल हैं जो जल रही हैं। रिसेंटली देखा गया है कि व्हीकल चार्ज में हो, व्हीकल ऑन द वे हो, चल रही हो, व्हीकल चुपचाप खड़ी हो, अचानक से उसमें आग लग जा रही है। और ये किसी एक कंपनी के व्हीकल के साथ नहीं है, अराउंड अराउंड जितनी भी इलेक्ट्रिक व्हीकल मैन्युफैक्चर करने वाली कंपनी है, नियर अबाउट सब में ये प्रॉब्लम आ रही है। तो आज हम समझने की कोशिश करेंगे कि बेसिक उसके पीछे का फंडा क्या है, क्यों ऐसा आग क्यों लग रही है। और इससे पहले भी तो बैटरी हम यूज करते थे, हमारे व्हीकल में तो बैटरी हमेशा से यूज होती आ रही है, तो उस टाइम पे ऐसी केसेस क्यों नहीं होती थी कि जो बेसिकली आईसी इंजन से चल रही है बट वहाँ पे भी बैटरी लगी है तो वहाँ पे आग क्यों नहीं लगती है, यहाँ पे इलेक्ट्रिक व्हीकल में ही ये प्रॉब्लम क्यों आ रही है। सारी चीज़ें वन बाय वन करके समझेंगे, पर उससे पहले आप ये जान लो कि गवर्नमेंट क्या कर रही है। अगर आग लग रही है हर जगह तो गवर्नमेंट क्या कर रही है। तो गवर्नमेंट ने आज की भी न्यूज़ में बता रहा हूँ, ये नितिन गडकरी जी का स्टेटमेंट है, Twitter पे उन्होंने लिखा हुआ है कि अगर जो मैन्युफैक्चरर हैं, जो डिफेक्टिव पीस हैं, उनको रिकॉल नहीं करते हैं, रिकॉल करने मतलब वापस नहीं बुलाते हैं जितना मार्केट में बेची गई हैं वो, अगर ऐसा नहीं करते हैं तो उनके ऊपर पेनल्टी लगाया जाएगा अगर फर्दर एक्सीडेंट होता है तो। ये इनफॉर्मल है बातें, फॉर्मल जो पॉलिसीज होती है इलेक्ट्रिक व्हीकल को लेके, उसके स्टैंडर्ड को लेके, उसके मैन्युफैक्चरिंग को लेके, वो अभी हमारे देश में नहीं है, बनाया जाएगा। आप लोगों ने CMVR पढ़ा होगा, सेंट्रल मोटर व्हीकल रूल, जिसमें जो हमारी जनरल व्हीकल, ट्रेडिशनल व्हीकल हैं, कन्वेंशनल व्हीकल हैं, उनके लिए रूल्स बनाए गए हैं कि कैसे टेस्ट होगा, कैसे डिजाइन होगी, कितना स्पेस होगा, कौन सा मटेरियल यूज होगा, वो सारी चीज़ें। बट इलेक्ट्रिक व्हीकल के लिए ऐसी नहीं है। तो यहाँ पे एक्सपर्ट कमेटी बनाया गया है, एक्सपर्ट कमेटी अपनी रिकमेंडेशन देगी, उस हिसाब से गवर्नमेंट बनाएगी। हालांकि गवर्नमेंट अब एक्टिव हो चुकी है, तो ये तो गवर्नमेंट का रोल रहा। खैर आपका भी रोल है कि अगर चैनल पे पहली बार आए हैं आप, तो ये मेरा Telegram चैनल है, ज्वाइन कर लीजिए इसको। यहाँ पे वीडियो की पीडीएफ आपको मिल जाएगी, सब्सक्राइब कर लीजिए, बाकी सारे प्लेटफॉर्म पे वहाँ पे आप मुझसे जुड़ सकते हैं। अब बढ़ते हैं हमारे क्वेश्चन की तरफ। तो थोड़ा सा आपको बेसिक बता देता हूँ इलेक्ट्रिक बाइक का, ताकि आपको सारा फंडा क्लियर हो जाए जब हम समझने की कोशिश करें। तो मेजर कंपोनेंट की बात करें तो ये आपको इलेक्ट्रिक व्हीकल की बॉडी नजर आ रही है, बॉडी से हमको कोई लेना देना नहीं है। यहाँ पे एक एमसीबी लगा होता है जिसे हम कहते हैं मिनिएचर सर्किट ब्रेकर। यहाँ पे एक बैटरी होती है, ये आपका लगा होता है कन्वर्टर, यहाँ पे लगा होता है जंक्शन बॉक्स, ये होता है कंट्रोलर और ये होता है motor. Very simple is that. अगर हम इसके चार्जिंग की बात करें तो हमारा जो प्लग होता है वो एमसीबी से होते हुए आपके कन्वर्टर से फिर बैटरी में चला जाता है। कन्वर्टर का काम होता है एसी को डीसी में कन्वर्ट कर देना, ताकि बैटरी डीसी करंट लेके चार्ज हो जाए, मतलब इलेक्ट्रिसिटी को स्टोर कर ले। इसका काम बस इतना होता है कि मान लीजिए कहीं पे हाई वोल्टेज कनेक्शन में हमने ऐड कर दिया, हमको पता नहीं है या गलती से हो गया, जितनी कैपेसिटी होनी चाहिए उससे ज़्यादा में हमने इसको कनेक्ट कर दिया, तो एमसीबी क्या करेगी, सर्किट को ब्रेक कर देगी ताकि आपके बाकी पार्ट बचे रहेंगे, जैसे कि आपके घर में भी लगा होता है।
ये जो जंक्शन बॉक्स है ये कुछ नहीं होता है बेसिकली, यहाँ पे जितने भी वायर होते हैं ना उसके सॉकेट्स लगे होते हैं, इसीलिए इसको जंक्शन बॉक्स करते हैं। यहाँ पे बेसिकली सबका कनेक्शन होता है। कंट्रोलर, जैसे कि आपके ट्रेडिशनल व्हीकल में ECU होता है ना, इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल यूनिट, जो बेसिकली ब्रेन होता है हमारे व्हीकल का, हर चीज़ वो मैनेज करती है। उसी तरीके से यहाँ पे एक कंट्रोलर लगा होता है जो बेसिकली सारी चीज़ें कि मान लीजिए ड्राइवर की तरफ से कितना लोड आ रहा है, रोड की तरफ से कितना लोड आ रहा है, कितना पावर कंजम्पशन हो रहा है, ये सारी चीज़ें ये मैनेज करता है, ठीक है। और यहाँ पे लगा होता है एक इलेक्ट्रिक मोटर। अगर मोटर के टाइप की बात करें तो इसे हम कहते हैं BLDC, मतलब ब्रशलेस डायरेक्ट करंट मोटर, ठीक है। कहीं कहीं पे ये थोड़ा अलग टाइप के भी होते हैं, बट मेजर जो फंक्शन प्रिंसिपल होता है वो बेसिकली BDC का, BLDC का ही होता है, इसी पे वर्क करते हैं सारे। कहीं पे इसको हब BLDC भी कहा जाता है, ठीक है। तो ये इसका काम क्या होता है, बस इसको चलाना होता है हमारे व्हील को, और ये व्हील चलती है, इससे कनेक्टेड होती है, व्हीकल आपकी आगे बढ़ती है। वेरी सिंपल इज दैट. अब एक बार आप सोच के देखो कि ये इलेक्ट्रिसिटी का सॉकेट है, यहाँ से आपने चार्जिंग निकाल दिया, तो अब यहाँ पे किसी के पास पावर बचा है क्या? एक बैटरी को हम छोड़ दें तो और किसी के पास अपना पावर है? नहीं है। तो जब किसी के पास अपना पावर है ही नहीं तो किसी के पास ये कैपेसिटी नहीं है कि वो आग लगा सके या खुद अपनी आग में जल सके। आग लगाता कौन है? जिसके पास आग होगी वही लगाएगा। तो यहाँ पे आग किसके पास है, या फिर पावर किसके पास है, या फिर एनर्जी किसके पास है भाई? वो है बस बैटरी के पास। तो एक चीज आप क्लियर कर लीजिए कि अगर इलेक्ट्रिक व्हीकल में आग लगती है तो उसका केवल और केवल एक ही रीजन होता है कि आपकी बैटरी में फायर लगा होगा सबसे पहले, ठीक है। कहां लगा होगा? इलेक्ट्रिक व्हीकल में। हम कंडीशंस की बात करें, अब कहीं पे फ्रिक्शन की वजह से भी आग हो जाती है, पत्थर से आग जलाया था शुरू में, वो वाली कंडीशन छोड़ दो आप। इन जनरल हम बात कर रहे हैं कि अगर कहीं पे बाइक खड़ी खड़ी भी जल गई तो बैटरी में आग आई होगी, कहीं पे चार्जिंग के टाइम जल गई, कहीं पे डिस्चार्जिंग के टाइम जल गई, कैसे भी हुआ वो बैटरी की वजह से ही हो रहा होगा। तो अब हमको ये समझना है कि भाई बैटरी तो पहले से भी चल रही थी ना हमारे व्हीकल में, पहले तो इतना आग नहीं लग रही थी, आजकल बहुत धड़ाधड़ आग लग रही है। तो इसका एक बेसिक सा रीजन ये है कि पहले जो बैटरी आपके automobile में यूज हो रही थी उसका केवल दो ही काम होता था। एक तो हम जब स्टार्ट करते हैं तब उसका काम होता है, मतलब तुच्छा सा पावर सप्लाई करना होता है उस टाइम पे, और इसके बाद जो हमारे इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स होते हैं जैसे आपकी लाइट हो गए, स्विच हो गए, उनको पावर करने के लिए यूज होता है। तो बहुत ज़्यादा पावर हमको चाहिए नहीं होता वहाँ पे, क्योंकि जब हम व्हीकल बैटरी को चार्ज करते हैं या डिस्चार्ज करते हैं, ठीक है, आगे मैं बताऊंगा ये चार्ज डिस्चार्ज कैसे होती है। जब इसको चार्ज या डिस्चार्ज करते हैं ना तो उस समय रिएक्शन होता है और रिएक्शन में निकलती है हीट, और वो हीट भी यहाँ पे रिस्पॉन्सिबल होती है कैच फायर के लिए, मतलब आग लगने के लिए। तो यहाँ पे जब हम बहुत कम यूज कर रहे हैं तो डेफिनेटली हीट जनरेशन भी कम होगा, तो फिर कैच फायर के चांसेस भी कम रहेंगे। अब आप कहोगे कि हीट जनरेशन से आग कैसे लगती है ये तो समझाइए, तो अब थोड़ा सा डिटेल में यहाँ पे समझते हैं।
थोड़ा सा बैटरी के बारे में भी जान लेते हैं। आप सभी को पता है, हम जो ऑटो इलेक्ट्रिक व्हीकल है या फिर automobile है या आपकी मोबाइल है घर में जो यूज़ करते हो आप फ़ोन, मतलब मैक्सिमम जगह लिथियम आयन बैटरी ही यूज़ होती है। उसका रीजन बस इतना सा है कि उसकी जो पावर स्टोरेज कैपेसिटी होती है बाकी के कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा होती है। जैसे एग्जांपल के लिए आप समझ लो कि बाकियों से टू टाइम के अराउंड होती है। इसकी जो स्टोरेज कैपेसिटी होती है वो अराउंड टू अराउंड 150 वाट आवर पर केजी के अराउंड होती है, जो कि बाकी के कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा है। मतलब एनर्जी डेंसिटी इसकी ज़्यादा होती है, इसलिए हम यूज करते हैं। कम वेट में हमारा काम चल जाता है, ठीक है। अब मोबाइल में करना है तो एक केजी की बैटरी लगा देंगे तो फिर मोबाइल कैसे चलाएंगे यार। उसी तरीके से व्हीकल के लिए भी हम कम वेट की बैटरी प्रीफर करते हैं, इसलिए लिथियम आयन यूज़ करते हैं। लिथियम आयन पे मैं इतना फोकस इसलिए दे रहा हूं क्योंकि जो लिथियम मटेरियल होता है ना, वो अपने आप में भी बड़ा रिएक्टिव और फ्लेमेबल होता है। मटेरियल की खुद की प्रॉपर्टी है फ्लेमेबिलिटी और रिएक्टिव, बहुत रिएक्टिव होता है, इसलिए मैं कह रहा हूं। अब ये बैटरी है, इस पूरे बैटरी को ना, ये जो आपको नजर आ रहा है ये एक सेल है। एक सेल में आप ये समझ लो कि एक एनोड होता है नेगेटिव इलेक्ट्रोड और एक कैथोड होता है जिसे हम पॉजिटिव इलेक्ट्रोड कहते हैं। दोनों के बीच में एक सेपरेटर लगा होता है ताकि इन दोनों के बीच के फिजिकल कनेक्शन को रोक पाए, ये दोनों आपस में टच ना हो, नहीं तो शॉर्ट सर्किट हो जाएगा और फिर से आग लगेगी। अब आप कहोगे यार इतना दूर दिख रहे हैं तो फिजिकल कनेक्शन कैसे होगा? भाई बैटरी में इतना दूर नहीं रहते हैं, इस तरीके की बैटरी होती है एकदम से क्लोज रहते हैं ना, तो शॉर्ट सर्किट को अवॉइड करने के लिए हम यहाँ पे सेपरेटर लगा देते हैं। सेपरेटर का काम एक और होता है, ये फैसिलिटेट करता है जो हमारा लिथियम आयन होता है उसको मूव करने में। अगर आपकी बैटरी चार्ज हो रही है, मतलब आपने बैटरी को चार्जिंग में लगाया है, तो कैथोड से आपका लिथियम आयन एनोड की तरफ जाएगा और आपने चार्जिंग से निकाल के चार्जिंग से निकाल के लोड दे दिया, मतलब चलाने लगे व्हीकल को, तो उसमें लोड ही तो दे रहे हो आप अपने व्हीकल को, तो उस टाइम पे ये जो लिथियम आयन है वो एनोड से कैथोड की तरफ मूव होगा, तो ये होता है डिस्चार्जिंग वाला प्रोसेस। और जब ये कैथोड से एनोड की तरफ मूव होगा तो ये होता है चार्जिंग वाला प्रोसेस। और किसी भी केस में आग लग सकती है। अब आग लगने का जो मेन दो रीजन होते हैं वो मैं आपको बता रहा हूं। एक रीजन होता है थर्मल रनअवे, जिसे हम कहते हैं, क्या कहते हैं हम, उसका नाम है थर्मल रन अवे, ठीक है, थर्मल रनअवे, जैसा नाम है वैसा ही काम है। अब जैसे मैंने कहा कि ये एक सेल होता है, एक सेल बेसिकली बना होता है एनोड से, कैथोड से, एक सेपरेटर से, और बीच में होता है इलेक्ट्रोलाइट। अब रन थर्मल रनअवे बेसिकली क्या है कि मान लीजिए कोई सेल डिफेक्टिव है या उसकी क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं है या बैटरी की मैन्युफैक्चरिंग उतनी अच्छी नहीं हुई, तो उस टाइम पे जितना हीट जनरेट करना चाहिए उसको चार्जिंग या डिस्चार्जिंग में, वो कहीं ज़्यादा उससे करती है। जैसे आप लोगों ने सुना होगा कई बार कि मोबाइल में भी ब्लास्ट हो गया यार, मैं चार्ज करता हूँ तो मेरी मोबाइल ज़्यादा गर्म होती है। उसका रीजन यही होता है कि बैटरी को उतने अच्छे क्वालिटी से डिजाइन नहीं किया गया है। या फिर और सिंपल भाषा में समझ लो तो बैटरी में जो मटेरियल यूज किया गया है, जो लिथियम है, वो जिस स्टैंडर्ड की इंप्योरिटी उसमें होनी चाहिए वो नहीं है। मतलब इंप्योरिटी पूरी तरीके से वहां से निकाली नहीं गई और उससे बैटरी बना दिया गया। जिस स्टैंडर्ड का होना चाहिए उस स्टैंडर्ड का नहीं बन पाया। और चूंकि पुरानी व्हीकल, ट्रेडिशनल व्हीकल में हम ज़्यादा पावर ज़्यादा टाइम तक उसका यूज करते नहीं थे, ज़्यादा पावर जनरेशन उससे लेते नहीं थे, इसलिए आग लगने के चांसेस कम थे। बट आजकल तो भाई जब पूरे व्हीकल को बैटरी ही पावर कर रही है तो कंटिन्यूअसली वहां से हीट जनरेशन होता रहता है। और वो हीट जनरेशन मान लीजिए पुअर क्वालिटी के वजह से या सेल में किसी डिफेक्ट के वजह से, या फिर यहाँ पे बेसिकली बैटरी मैनेजमेंट सिस्टम भी लगा होता है कि जैसे ही इस पूरे सेल का टेम्परेचर ज़्यादा हो, ये जो बीच में सेपरेटर है ये मेल्ट हो जाए और जो ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है हमारे लिथियम आयन का उसको सीज कर दिया जाए ताकि काम खत्म हो जाए, कैच फायर ना हो। बट अगेन अगर मान लीजिए आपकी बैटरी मैनेजमेंट सिस्टम प्रॉपर तरीके से वर्क नहीं कर रहा, वो मेजर ही नहीं किया कि टेम्परेचर इतना बढ़ गया है, या फिर आपका सेल पहले से ही डिफेक्टिव है, ठीक है, तो क्या होता है यहाँ पे हीट जनरेशन ज्यादा होगा और वो हीट जनरेशन दूसरे सेल को ट्रांसफर होगा। आपको पता है एक 12 वोल्ट की बैटरी का अगर एग्जांपल लें तो यहाँ पे टोटल 6 सेल होते हैं, एक सेल का पावर 2.1 के आसपास होता है, इसीलिए हम कहते हैं कि ये चार्ज रहेगा तो कितना पावर हो जाएगा, अगर सीधा मल्टीप्लाई करें तो ये हो जाएगा 12.6। तो ये क्या करेगा, एक सेल अगर ये हीट जनरेशन ज्यादा होगा तो ये दूसरे सेल को ट्रांसफर करेगा, दूसरा तीसरे को ट्रांसफर करेगा और यहाँ पे हो जाता है चेन रिएक्शन। और सडनली चेन रिएक्शन होने की वजह से बहुत ज्यादा हीट जनरेट होती है, जिसके वजह से ये बर्न आउट हो जाती है, पूरी बैटरी, आप पूरी बैटरी में आग लग जाती है। इसीलिए इसका नाम है थर्मल रन अवे। थर्मल मतलब हीट या एनर्जी भागती है, किधर भागती है, एक सेल से दूसरे सेल की तरफ, दूसरे से तीसरे की तरफ, तीसरे से चौथे की तरफ, और सबको आग के चपेट में ले लेती है। तो ये प्रोसेस होता है आपका थर्मल रन अवे का, जिसके वजह से आपके व्हीकल में आग लगती है। तो एक रीजन तो ये हो गया कि आपके बैटरी की क्वालिटी प्रॉपर तरीके से डिजाइन ना हो, वो अप टू डेट क्वालिटी नहीं आ रही हो। आप कहोगे कि यार ये तो पहले से हो रहा होगा, मैं कहूंगा नहीं। रिसेंटली क्या है कि इस बैटरी का जो डिमांड है बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। बहुत ज़्यादा इसलिए बढ़ गई है क्योंकि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स आ रहे हैं, दूसरे जगह भी बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक्स सामान आ रहे हैं और सब जगह यही बैटरी यूज हो रही है। तो बैटरी के जो मैन्युफैक्चरर हैं, मुझे लगता है कि वो उतना क्वालिटी इंप्रूव नहीं कर पा रहे हैं, और चूंकि पहले जैसा यूज ही यूज भी नहीं है, अब बहुत ही ज़्यादा यूज हो रहा है इनका, देर तक यूज हो रहा है, तो उन्होंने क्वालिटी इंप्रूव नहीं किया है, इस वजह से ये कैच फायर हो रहा है। तो एक रीजन तो आपको समझ में आ गया कि थर्मल रनअवे हो जाएगा जिसके वजह से। एक और रीजन है जिसको हम मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट कहते हैं। जैसे मैंने आपको कहा कि बैटरी मैनेजमेंट सिस्टम लगा होता है, वो बैटरी के टेम्परेचर को, पावर सप्लाई को मैनेज करता है, कितना पावर जनरेट हो रहा है बैटरी से, उसकी वजह से टेम्परेचर कितना जनरेट हो रहा है, रिलेटिव टेम्परेचर मेजर करता रहता है, ताकि अगर बहुत ज़्यादा टेम्परेचर हो तो वो क्या करे, जैसे मैंने शुरू में आपको कहा कि ये सेपरेटर को मेल्ट कर देता है ताकि जो आयन ट्रांसपोर्टेशन है वो सीज हो जाए। तो अगर कहीं पे सॉफ्टवेयर में प्रॉब्लम है, क्योंकि नई नई इलेक्ट्रिक व्हीकल बना रहे हो, अगर आपके बैटरी मैनेजमेंट सिस्टम जो कि एक सॉफ्टवेयर होता है, अगर उसमें कोई एरर आ गया तो वो सिग्नल नहीं देता है कि भैया आपको मेल्ट होना है, तो उस टाइम पे भी ये मेल्ट हो जाएगा। फिर आप कहोगे कि भाई टेम्परेचर बढ़ता क्यों? कई सारे रीजन हो सकते हैं टेम्परेचर बढ़ने के, जैसे आपने ओवर चार्जिंग किया, आपने बहुत टेन परसेंट से नीचे लेवल तक उसको डिस्चार्ज कर दिया, फिर या फिर कंटिन्यूअसली रफ ड्राइविंग आप कर रहे हो, बहुत तेज एक्सेलरेट कर रहे हो, कभी कम कर रहे हो, लोडिंग में वेरिएशन बहुत ज़्यादा हो रहा है, व्हीकल में वाइब्रेशन बहुत ज़्यादा हो रहा है, इन वजह से भी चांसेज होता है कि यहाँ पे हीट जनरेशन, मतलब सेल में कोई डिफेक्ट्स डिफेक्ट्स आ जाए और हीट जनरेशन आपका बढ़ जाए। जनरली ये भी होता है कि आपका सेपरेटर भी डिफेक्टिव हो जाता है अगर बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन है आपके व्हीकल में, या लोडिंग बहुत ज़्यादा है, रफ ड्राइविंग है, ओवर चार्जिंग है, इसके वजह से भी शॉर्ट सर्किट का रीजन भी बन जाता है। तो ये भी एक रीजन होता है, या तो सॉफ्टवेयर का प्रॉब्लम हो जाए, या तो ओवर हीटिंग का प्रॉब्लम हो जाए, या तो व्हीकल को बहुत ज़्यादा आपने धूप में खड़ा कर दिया, ऊपर से चार्जिंग में लगा दिया, एक तो धूप का टेम्परेचर, ऐसा नहीं कि भाई बस इंटरनल हीट, जो एक्सटर्नल हीट होती है वो भी इसको इफेक्ट करती है। मतलब ये भी आप कह सकते हो कि गर्मियों के टाइम में इलेक्ट्रिक व्हीकल ज़्यादा बर्न आउट होंगी एज कंपेरिजन टू ठंडियों के टाइम में। ये भी कह सकते हो कि राजस्थान में ज़्यादा चांसेज हैं इलेक्ट्रिक व्हीकल को बर्न होने में एज कंपेरिजन टू मनाली और कश्मीर, क्योंकि वहाँ का एनवायरनमेंट कोल्ड है तो टेम्परेचर का डिसिपेशन आसानी से हो जाएगा। अब ये भी डिस्कशन किया जा रहा है कि जैसे कूलिंग सिस्टम का हम यूज़ करते हैं अपने डिवाइसेस में, जैसे मोबाइल है, हम अच्छा मटेरियल लगाते हैं ताकि कूलिंग अच्छी हो, तो अब इस पे भी रिसर्च चल रही है कि यहाँ पे हम बहुत अच्छे कूलिंग सिस्टम का यूज करें अपने व्हीकल के आउटर सरफेस पे, ताकि हीट जो जनरेशन हो आसानी से निकल जाए। जैसे कि ट्रेडिशनल व्हीकल में हम फिन्स का यूज़ करते हैं, तो आप आगे फ्यूचर में देखोगे कि शायद आपके बैटरी के ऊपर भी फिन्स लगी हुई आए कि हीट जनरेशन हो तो वो फटाफट बाहर निकल के आ जाए ताकि कैच फायर ना हो। लेट्स सी क्या होता है। हो सकता है कि जो आपको फिन्स व्हीकल में बेसिकली दिखते हो वैसा ना दिखे, जैसे कि आप अपने फ्रिज में देखोगे आज अलग टाइप की एक पूरा लेयर्स पीछे लगाई गई रहती है, पहले वो बेसिकली फिन्स के शेप में आता था, अब नहीं आती है, तो हो सकता है कि वो लेयर के फॉर्मेट में आ जाए, हो सकता है कि वो सिंपल फिन्स जैसी दिखती है बाहर से वैसे रहे, बट कुछ तो अरेंजमेंट करना पड़ेगा ताकि हीट जनरेशन हो तो वो डेसिपेट आसानी से हो जाए, ताकि कैच फायर ना हो। और सेपरेटर डैमेज होने का एक रीज़न और होता है कि आपके जो कंपनी वाले हैं आपको बहुत ही स्टाइलिश व्हीकल देना चाहते हैं। बेसिकली आप क्या देखते हो, आप ये तो देखते नहीं कि बैटरी कैसी है, मोटर कैसा है, बाकी की क्वालिटी कैसी है, आपको तो बाहर से दिखती है डिजाइन। अगर डिजाइन सुंदर है तो व्हीकल खरीदोगे, डिजाइन सुंदर नहीं है तो नहीं खरीदोगे। डिजाइन सुंदर बनाने के चक्कर में, व्हीकल को कॉम्पैक्ट बनाने के चक्कर में जो बैटरी से हीट डिसिपेशन के लिए स्पेस चाहिए वो नहीं मिल पाता है, और दूसरा बहुत कॉम्पैक्ट होने के वजह से सेपरेटर डैमेज होने के चांसेस बढ़ जाते हैं during the loading, vibration, whatever that. तो उस केस में भी आग लगने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो ये बेसिकली डिपेंड करता है कंपनी टू कंपनी। अगर कंपनी ने इस बात का ध्यान रखा है तो वैसे कंपनी में थोड़ा सा चांसेस मिनिमाइज जाएगा आग लगने का। अगर इस बात का ध्यान नहीं रखा है तो उस कंपनी में चांसेस बढ़ जाते हैं आग लगने का। और जैसे कि स्टार्टिंग वाले पेज में हमने डिस्कस किया, अब गवर्नमेंट पॉलिसी भी बनाने वाली है कि जितनी भी बैटरीज आएंगी जो बेसिकली व्हीकल्स में यूज की जाएंगी उनकी पहले टेस्टिंग होगी, उनका परफॉर्मेंस टेस्ट किया जाएगा कि हाँ अगर इस पर लोड आता है तो कितना लोड ये बियर कर सकती है, कितना देर तक ये चल सकती है, कितने टेम्परेचर ये बियर कर सकती है, एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर की बात करें तो। तो ये सारी चीज़ें अब टेस्ट की जाएंगी। पहले भी टेस्ट किया जा रहा था पर पहले पॉलिसीज नहीं थी तो थोड़ा सा कंप्रोमाइज़ भी कर लेती होंगी कंपनियां कि कौन भाई इतना पैसा खर्चा करे, बट जब रूल बन जाएगा तो कंप्रोमाइज़ नहीं कर पाएंगी। तो होप्स हो कि इन फ्यूचर इसमें इंप्रूवमेंट होगा। कोई भी नई चीज़ आती है तो ज़रूर उसमें डिफेक्ट्स रहते हैं, जो एक्सीडेंट होता है उससे लोग सीखते हैं और इम्प्रूव करते हैं। कंपनियां भी रेडी हैं कि जो प्रोडक्ट्स जिस जो बेसिकली जिस सीरीज की व्हीकल में आग लग रही है उस सीरीज को रिटर्न बुलाने के लिए तैयार हैं। खैर आगे बढ़ते हैं और आगे एक क्वेश्चन है, इसका जवाब आपको देना है और बेसिकली क्वेश्चन आपके अंडरस्टैंडिंग पे ही है। Which of the following can help to prevent the battery from catch fire? इनमें से कौन सा बैटरी को आग लगने से बचा सकता है? Avoid over heating the battery by the reliable manufacturing process of the battery. मतलब ऐसा बनाओ कि वो अवॉइड कर पाए, जैसे मैंने आपको कहा कि कुछ फिन्स उन्स का जुगाड़ लगाना होगा, कुछ तो ऐसा करना होगा जिसके वजह से वहाँ पे हीट का डिसिपेशन आसानी से हो पाए, थोड़ी सी सरफेस एरिया हमको इम्प्रूव करनी होगी। नेक्स्ट है आपका जो avoid keeping it directly under the sunlight, बिल्कुल ये भी इफेक्ट करता है। जैसे मैंने आपको जगह का दिया कि राजस्थान में जल्दी चांसेज होंगे बर्नआउट होने का एज कंपेरिजन टू मनाली, तो ये भी बिल्कुल इफेक्ट करता है। आपने सुना होगा कि धूप में खड़ी खड़ी अचानक से बर्नआउट हो गई, तो जैसे उसका टेम्परेचर बढ़ेगा, प्रॉब्लम हुआ तो बर्नआउट के चांसेज हैं। लीकेज का भी प्रॉब्लम होता है, बट लीकेज का प्रॉब्लम तो अब कोई भी बैटरी है, कहीं भी फ्लेमेबल मटेरियल है, अगर लीक हो जाएगा तो प्रॉब्लम तो रहेगा, तो ये तो फिजिकल है। अगर मान लीजिए बैटरी में होल कर दिया आपने या बैटरी का एक्सीडेंट मार दिया तो, तो आग लगी जाएगी ना। एक्सीडेंट होता है तो जो आपका आईसी इंजन है वो बर्नआउट होने लगता है, तो फिर इसमें भी आग लगी सकती है। तो ये जो लीकेज है ना, लीकेज तो अगर मान लीजिए बैटरी के मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट की वजह से लीकेज है तो that can be change, but अगर फिजिकल डैमेज हो गया कहीं पे एक्सीडेंट की वजह से या किसी और वजह से तो डेफिनेटली लीकेज है तो वहाँ पे भी आग लगने की पूरी पूरी संभावना है। तो यहाँ पे जो आपका ऑप्शन होगा वो डी करेक्ट होगा, वन टू एंड थ्री। और इसी के साथ इस वीडियो को ख़त्म करते हैं। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए all the best, good luck.